हेलो फ्रेंड समस्कार सबीको मैं शेफ परशोक स्वाद करता हूँ आपका आपके अपने यूट्वी चैनल कुकिन शेफ परशोक तो आज मैं आपको आलू गोबी बनाने की फिल्कुल डिफरेंट रेस्पी बताऊंगा आजम बनाएंगे तरीवाले आलू गोबी इसमें आपकी गोबी भी ने टूटेगी और आलू भी आपके खड़े खड़े रहेंगे तो चलिए रेस्पी शुरू करते हैं देखिए यहाँ पर मैंने गोबी लिये और चार मैंने आलू लिये मीडियम साइके जिनको चिलके मैंने पानी में रखा है ताकि आलू का कलर डार्क रोजा है सबसे बहले गोबी की कटिंग करनी है गोबी को आपने बड़े बड़े पीसीज में काटना है चोटे पीसीज न करना है इसके चोटे पीसीज करेंगे तो ग्रेवी के अंदर डालते हो गल जाते हैं यह देखिए और थोड़े डंटल के साथ काटना है थोड़े जो फूल होते हैं उसके डंटल भी रखना है साथ कर्ट लगा देंगे तो यह जल्दी पकेंगे नहीं तो यह पकते नहीं और फूल जल्दी घल जाते हैं तो इस तरह से कर्ट लगा लीचिए और यह जो देखे डंडल बचाता ना अलग से इसको अपने ऐसे काट लेना है इसको आलू के साथ पकाएंगे अब आलू को कैसे पानी में डाल्दी पॉडर कोड़े紧 इसके बदर मसाला त्यार कर लेते हैं यहाँ पर मैंने एक बौल लिया है और उसके अंदर हम धनिया पोड़र डालेंगे एक चमच, आधा छोटा चमच जिसमें जीरा पोड़र एड़ करेंगे आधा से थोड़ा सा कम छोटा चमच जिसमें हल्दी पॉर्डर डालेंगे आदा छोटा चमझ जिसमें लाल मेची पॉरडर तीखे वाला और एक छोटा चमझ बढ़रके है कशमीरी मिर्च पॉरडर डालेंगे एक कलर के लिए थोड़ी जी आपने इसके अंदर रोश की कसूरी मिथी डालनी है आप चाहिए कसूरी मिथी क पॉर्षै सर्थ हुजाने करें लें के साथ किरें नो और उसके अंदर थोड़ा सा ओईल एड़ करेंगे, लगवग मैंने एक बड़ा चमाज यहां पर ओईल एड़ किया है, तो कम से कम ओईल का यूज करेंगे सबजी को पनाने के लिए, और इसके अंदर हम गोबी एड़ कर देंगे, तो गोबी को अपने थोड़ा सा ओईल डाल बलड़ा चलाते रहना है, और एक बड़ आपने गोबी को डीप फ्राई निकरना है, डीप फ्राई करने से गोबी जदा गल चाती है, और ग्रेवी में डालते हो तूट चाती है, हलके से पानी के छीटे मार लेते हैं ताकि गोबी थोड़ी सॉफ्ट हो चाहे, तो आपको ग्रेवी बनाने के लिए उसी कड़ाई के अंदर ओईल एड़ करेंगे, यहाँ पे मैंने दो बड़ी चमच ओईल एड़ किया है, और ओईल आपका जैसे थोड़ा सा हीट हो जाए, तो आपने इसके अंदर होल स्पाइसी डालने है थोड़े से, एक टेज पत्ता एड़ कर दिया है, आप जैने लस्न को कूट के भी डाल सकते हैं, यहाँ पे, लस्न को थोड़ी दर पका लेते हैं, जैसे कलराना शुरू जाए, इसके अंदर प्याज भी ऐड़ कर देंगे, और प्याज डालने के बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है, और मीडि अधर गलस्न का पेस्ट आइड करना है, एक छोड़ा चमच, और अधर गलस्न की पेस्ट को आपने है, मीडियम तो लो फ्लेम में अच्छे से पका लेना है, जब तक इसकी जो स्मेल होती है, इसका फ्लेवर होता है, बहुँ खतम ना शाए है, तो देखे पेस्ट भी पक च जाए का ग्रेवी के अंदर, और ये देखे, मसालों ने यहाँ पे ऑईल चोड़ना शुरू कर दिया है, फिरम इसमें टमैटो प्यूरी भी आड़ कर देंगे, जो टमाटर हमने पीस के रखे थे और साथ में नमक भी आड़ कर देते हैं, और इसके बाद आपने टमाटरों को भी पका लेना है, और ये देखे, ये हमारा मसाला बनके त्यार हो चुका है, तो इस तरह से आपने आलू गोबी के लिए मसाला बनाना है पहले, फिर हम इसमें आलू पकाएंगे, तो आलू को देखे, मैंने पानी में डाल के रखा था ताकि आलू डाल को आपने पूरा नीचे देखे, आप उनका यूज़ भी कर सकते हैं सबजी में, उनको भी आपने फेंकना नहीं होता है, तो ये देखे, यहां पर मैंने कम से कम दो मिनट तक आलू की मसाले के साथ भुनाई कर लिया है, फिर हम इसके अंदर पानी एड करेंगे, क्योंकि आलू को आप मसाले कबर कर देखे, और कम से कम 10 मिनट तक मीडियम फ्लेव में अराम से पकने देखे आलू को, तो ये देखे, 10 मिनट के बाद हमारी ग्रेवी अच्छे से इसने ऐल चोड़ती है, और आलू चोए हमारे यहां पे 70% पक चुके हैं, अब पता कैसे चलेगा, आलू 70% पक चुके ह अराम से पीस टूट रहा है, तो समझे, 70% पक चुके हैं, फिर हम इसमें देही आइड करेंगे, देही हमारे मसालों के फ्लेवर को बैलेंस करेंगा, और जो नौन बे ग्रेवी में टेस्ट आता ना, बैसा ही आपकी ग्रेवी में टेस्ट आएगा है, देही को भी थोड़ी शैलो फ्राइ करने का यही एक फाइद होता है, और गोबी को कम से कम दो मिनिट तक भूनने के बाद आपने उपर से कवर कर देना है, और उपर से कवर करने के बाद कम से कम दो मिनिट तक मीडियम फ्ले में अराम से पकने देना है, तो यह देखिए, दो मिनिट के बाद होगा आपकी गोबी ना तूट जाएगी तो गरम पानी डालने से कोकी प्रसेस चालू रहेगा और साथ में देखिए थोड़ा सा पानी हम इसमें और एड कर देते हैं यहां पर जितना पानी यूज करना चाते हैं इससे विए पतली ग्रेवी खाना पसंद करते हैं तो आप में देखिए आपके आलू को भी थोड़े कच्चे रहेंगे तो अच्छे न लेगें तो आपने उस टाइम तक पकाना है जब तक आलू को भी आपके विल्गुल सॉफ्ट नौ जाए और के देखिए जवर्दस हमारी सबजी बन के यहां पर त्यार हो चुकी है और ला पॉडर डाल देना है गरमसाला पॉडर डालना चाहें तो थोड़ा सगर मसाला पॉडर भी डाल सकते हैं तो यह हमारी आलू को भी क्रेवी बाली बनके त्यार हो चुकी है इस तरह से आप इस सब्जी को पना के देखिए खाने बहुत ही जदा टेस्टी बनती है तो फ्रें